साथियों, अगर आप मसूर की खेती करने जा रहे हैं तो अब समय आ गया है साथियों, मसूर की खेती की तैयारी शुरू कर दीजिए साथियों, क्योंकि अक्टूबर में इसकी बुवाई की जाती है। अच्छा, अगर आपको ज़्यादा अच्छा अधिक उत्पादन लेना है तो आप अक्टूबर मध्य में आप इसकी बुवाई करें साथियों। तो साथियों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मसूर की खेती किस तरीके से करनी है और आप अधिक उत्पादन कैसे ले सकते हैं, वो सारी विशेषताएं भी हम आपको बताएंगे और वो महत्वपूर्ण कार्य भी आपको बताएंगे जो आपको अपनी फसल में करना है ताकि अच्छा उत्पादन आप ले सकें। सबसे पहले साथियों बात कर लेते हैं खेत की तैयारी की। साथियों, अगर मसूर की खेती के लिए हम बात करें तो हल्की दोमट मिट्टी जो होती है वो सबसे उपयुक्त होती है। वहीं साथियों, अगर पीएच मान की बात करें तो लगभग पाँच से आठ बीच में अगर पीएच मान है तो ये मसूर की खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त माना गया है। साथियों, मसूर की खेती की एक खासियत ये भी है कि आप इसके साथ मिश्रित खेती भी कर सकते हैं। इसके साथ आप सरसों की खेती भी चाहें तो आप कर सकते हैं। तो साथियों, खेत की तैयारी की अगर बात करें तो सबसे पहले आपको क्या करना है, हमें साथियों दो से तीन बार आड़ी और खड़ी हमें जुताई करनी है। ये जुताई हम देसी हल से कर सकते हैं या कल्टीवेटर से भी आप चाहें तो कर सकते हैं। साथियों, ध्यान रखें कि जो माटी है उसको हमको भुरभुरी बना लेना है। जब जुताई अच्छी तरीके से हम कर लें तो ध्यान रखें हमें पाटा लगाकर हमें खेत को समतल कर लेना है। साथियों, अगर हम बीज दर की बात करें कि हमें बीज कितना लग जाएगा प्रति हेक्टेयर के हिसाब से, तो 30 से 35 किलोग्राम बीज आपको लग जाएगा। ये छोटे दाने की अगर आप मसूर बोना चाहते हैं तो उसके लिए है, और वहीं अगर आप बड़े दाने की मसूर बोना चाहते हैं तो 50 से 60 किलोग्राम आपको ये बीज लग जाते हैं। उन्नत किस्मों की बात करें साथियों तो पंत मसूर चार, पूसा वैभव, पंत मसूर चार सौ छः, पंत मसूर छः सौ उनतालीस, डी पी एल बत्तीस, पी एल पाँच, ये छोटे दानों वाली प्रजातियां हैं साथियों। अगर आप बड़े दानों की प्रजातियां इस्तेमाल करना चाहते हैं, उसकी बुआई करना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं डी पी एल पंद्रह, डी पी एल जीरो बासठ, ए के पचहत्तर मलका और ए नरेंद्र मसूर एक मीडियम बोल्ड एल जीरो चालीस छिहत्तर। तो ये कुछ बड़े दानों की प्रजातियां हैं। अगर आप इसकी खेती करना चाहते हैं तो आप ये उन्नत बीज ले सकते हैं।
साथियों, बात करें खाद और उर्वरक की तो देखिए अगर हम सिंचित अवस्था में अगर हम बात करें तो हमको क्या करना है साथियों 20 किलोग्राम हमें नाइट्रोजन लेना है 40 किलोग्राम हमें सल्फर लेना है और 20 किलोग्राम हमें पोटाश लेना है। साथियों, वहीं अगर हम बात करें कि असिंचित जगहों के लिए आप ले लें साथियों 30 किलोग्राम आप फास्फोरस ले लें 15 किलोग्राम आप नाइट्रोजन ले लें, सल्फर आप 10 किलोग्राम ले लें और पोटाश आप ले लें 10 किलोग्राम। इसको प्रति हेक्टेयर के हिसाब से हमको खेत में बुवाई के समय देना है। अच्छा, एक बात का और ध्यान रखें साथियों कि अगर आपकी खेत में जिंक की कमी है तो उसको पूरा करने के लिए आपको क्या करना है कि प्रति हेक्टेयर के हिसाब से खेत में 25 किलोग्राम जिंक सल्फेट आपको देना ज़रूरी है। साथियों, बीज बोने से पहले हमें इसका शोधन करना बेहद ज़रूरी रहता है। तो आप क्या करें, जैसे फंगस जनित रोगों से बचाने के लिए आप क्या करें, थीरम ले लें, कार्बनडाजिम ले लें, ये आपको तीन ग्राम लेना है प्रति किलो बीज की दर के हिसाब से। इसके बाद साथियों क्या करना है, हमें कीटों से बचाव के लिए भी बीजों को उपचारित करना है। तो आपको क्या करना है, क्लोरोपायरीफॉस 20 ईसी आपको लेना है। ये साथियों हमको लेना है लगभग 10 मिलीलीटर लेना है और प्रति किलोग्राम बीज की दर से हमको इसको उपचारित बीजों को करना है। अब साथियों बुआई कैसे करनी है, तो देखिए बुआई के लिए आप क्या करें कि देसी हल ले लें या सीड ड्रिल ले लें और पंक्तियों में साथ ही हमको बुआई करनी है। अच्छा, पंक्तियों से पंक्तियों की दूरी हमें कितनी रखनी है, 30 सेंटीमीटर हमें दूरी रखनी है और बीज की दूरी जो हमको रखनी है वो लगभग रखनी है 20 सेंटीमीटर हमको रखनी है। साथियों आप चाहें तो छिटक विधि द्वारा भी आप इसकी बुआई कर सकते हैं। आप खेतों में छिड़क कर बीजों को भी इसकी आप खेती कर सकते हैं। साथियों बात करें खरपतवार की, जो कि बहुत ही खतरनाक होते हैं साथियों हमारी फसल के लिए, तो हमें क्या करना है, निराई गुड़ाई तो हमें करनी है, लेकिन साथ ही अगर आप रासायनिक विधि द्वारा खरपतवार दूर करते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है कि बुआई के तुरंत बाद आपको पेंडीमेथिलिन लेना है साथियों, 30 ईसी लेना है आपको और 3 से 4 लीटर आपको ये उपयोग करना है प्रति हेक्टेयर की दर से आपको इसका उपयोग करना है। लेकिन साथियों एक बात का ध्यान रखें कि अगर आपकी खेती में खरपतवार उतनी मात्रा में नहीं आते हैं तो आप रसायन की जगह पे आप क्या करें कि जब हम फसल की 20 से 25 दिन हो जाते हैं तब आप एक निराई कर सकते हैं। साथियों अगर हम कीटों की बात करें तो कटुआ और माहू, ये कीट जो है इसमें आने की संभावना रहती है। अगर कटुआ का आपको लक्षण दिखाई दे रहे हैं साथियों तो आप क्लोरोफाइरोफॉस 1.5 प्रतिशत आप ले सकते हैं और 20 से 25 किलोग्राम आप प्रति हेक्टेयर के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं।
अगर माहू आता है साथियों, माहू जो है वो फसल के शुरुआती दौर में आता है, तो अगर माहू नज़र आता है तो आप मोनोक्रोटोफॉस ले लें साथियों और इसका छिड़काव आप कर सकते हैं। अच्छा, इसमें एक रोग भी आता है साथियों, रतुआ। ये जो पिछेती जो फसल हम करते हैं मसूर की, उसमें ज़्यादा देखा जाता है। आप इस बात का ध्यान रखें कि आपको समय से बुआई करनी है। रोग रोधी प्रजातियों का हमें इस्तेमाल करना है साथियों। लेकिन अगर आपकी फसल में ये दिखता है तो इसके बचाव के लिए आप क्या करें साथियों, मैंकोजेब ले लें 45 डब्ल्यू पी, कवकनाशी 0.2% का घोल बनाकर आपको 10 से 12 दिन के अंतराल पर आपको दो बार छिड़काव करना है। कटाई की बात करें तो 70 से 80 प्रतिशत फलियां जब आपकी पक जाए तो आपको इसको हंसिए से काटना शुरू कर देना है और इसे हमें धूप में सुखा लेना है। मसूर की खेती लगभग साथियों 120 दिन से 130 दिन में पककर तैयार हो जाती है। साथियों, कोई भी फसल जब आप करते हैं तो उसका पूरी तरीके से हमें निगरानी रखना बेहद ज़रूरी है। समय पर खेती करें साथियों, जो भी जिसका समय है, जिस फसल का समय पर खेती करें, ध्यान रखें कि बुआई का समय कब है और अच्छे बीजों का आप इस्तेमाल करें। आपके क्षेत्र में जो बीज चलते हैं, इस्तेमाल होते हैं, उन बीजों का आप इस्तेमाल करें। उचित खाद की मात्रा दें। समय समय पर साथियों फसलों को देखते रहें, कहीं कोई कीट तो नहीं लग रहा है, कहीं कोई फंगस तो नहीं है। अच्छे और सटीक कीटनाशक का उपयोग करें अपनी फसलों में साथियों। कीटनाशक जब इस्तेमाल आप करते हैं तो निश्चित तौर पर यह ध्यान रखें कि आपको अपनी सुरक्षा का भी ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है। ग्लव्स पहने, मास्क लगाएं साथियों, ये हम हर वीडियो में बताते हैं ताकि आपको किसी तरीके का नुकसान ना हो। और साथियों, आप हमसे किस तरीके के वीडियो देखना चाहते हैं हमें ज़रूर कमेंट करिएगा। हम आपके लिए पूरी कोशिश करेंगे कि उस विषय पर, उस खेती के बारे में हम आपको जानकारी दें।
तो साथियों, वीडियो अगर पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा साथियों। ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों को वीडियो शेयर करिएगा ताकि वो भी लाभ ले सकें। वीडियो को आपने पूरा देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।